Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका Delhi Police Constable का 1 दिसंबर का ऑल शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया है दोस्तों। 1 दिसंबर ऑल शिफ्ट में पूछे गए सभी क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन पूछा गया था, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। तो 9 दिसंबर 1946 आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सोनल मानसिंह किस नृत्य शैली से संबंधित हैं? तो सोनल मानसिंह भरतनाट्यम और ओडिसी नृत्य से संबंधित हैं। तो भरतनाट्यम और ओडिसी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, कृष्णा नदी का कितना प्रतिशत भाग आंध्र प्रदेश में है? कृष्णा नदी का 43.7% जो भाग है ना, ये आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि नरौरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र ये कहां पर स्थित है? तो नरौरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है ना, ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। कहां पर स्थित है? उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, कालिदास सम्मान कहां दिया जाता है? तो कालिदास सम्मान जो है ना, ये उज्जैन में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, उत्तर वैदिक काल में प्रिय पशु क्या हो गया था? उत्तर वैदिक काल में प्रिय पशु अश्व और घोड़ा हो गया था। तो अश्व घोड़ा आपका सही आंसर हो जाएगा। ये आपके थर्ड शिफ्ट के क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि राजपुर घाट की संधि किसके बीच हुई थी? तो राजपुर घाट की जो जो संधि है ना, अंग्रेजों और यशवंत राव होलकर के बीच हुई थी। तो अंग्रेजों और यशवंत राव होलकर आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिए, अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करिए। उसके लिए आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होना होगा। जैसे ही आप हमें मैसेज करेंगे, मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ दूंगा। वहां पर आपको बिल्कुल निःशुल्क पीडीएफ मिलेगी, कोई पैसा आप लोगों को नहीं देना है। नंबर नोट कर लीजिए हमारा, इक्यानवे चार सौ छः छिहत्तर इक्यानवे चार सौ छः छिहत्तर छः सौ छब्बीस, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। इस नंबर को अपने फ़ोन में सेव कर लीजिए और तुरंत हमें मैसेज करिए। देखिए, एसएससी जीडी की वैकेंसी जो है वो आ चुकी है और बहुत ही जल्द आप लोगों की क्लासेज हैं वो स्टार्ट होने वाली हैं और सारी क्लासों का जो पीडीएफ है आपको व्हाट्सएप ग्रुप पर ही मिलेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, राज्य सरकार की कौन सी नीति बजट के डैश, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, चेतन भगत द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? तो चेतन भगत के द्वारा कुछ, उनके द्वारा कुछ पुस्तकें हैं, जान लीजिए। फाइव पॉइंट सम वन वर्ष 2004 में लिखी गई थी। One night at a call centre 2005 में लिखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, परिवार नियोजन किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत आता है? तो परिवार नियोजन जो है ना, तीसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, दैहिक पटकाई उत्सव किसके नाम पर रखा गया? देखिए दैहिक पटकाई उत्सव जो है ना, ये राजसी पटकाई रेंज और शरारती दहिंग नदी के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, मोहम्मद गौरी का गुलाम कौन था? मोहम्मद गौरी का गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 किससे संबंधित है? तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 जो है ना, जीवन का अधिकार से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, ब्लड प्रेशर किससे मापते हैं? देखिए ब्लड प्रेशर जो है ना, ये स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा मापा जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की किस संस्था के साथ साझेदारियाँ हैं? भारतीय रिजर्व बैंक, विश्व बैंक से जुड़े संगठन कृषि और ग्रामीण विकास के क्षेत्र में काम करने वाली वैश्विक विकास संस्थाओं के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, मुख्यमंत्री कृषि आशीर्वाद योजना किस प्रदेश से संबंधित है? देखिए मुख्यमंत्री कृषि आशीर्वाद जो योजना है ना, ये झारखंड से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, मुगल काल का कांच महल ये कहां पर है? तो मुगल काल का कांच महल जो है ना, ये सिकंदरा आगरा जिले में है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि संसदीय प्रणाली का कोई एक अवगुण क्या है? तो संसदीय प्रणाली का एक अवगुण है अस्थिर सरकार, सामूहिक उत्तरदायित्व की कमी, असंतुलित शक्तियों का बंटवारा। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि विवेक एक्सप्रेस कहां से कहां तक चलती है? तो विवेक एक्सप्रेस जो है ना, ये डिब्रूगढ़ और कन्याकुमारी के बीच में चलती है, तो डिब्रूगढ़ और कन्याकुमारी आपका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि सबसे ज्यादा अनुसूचित जाति किस प्रदेश में है? तो सबसे ज्यादा अनुसूचित जाति जो है ना, ये उत्तर प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, साक्षरता में पहले नंबर पर कौन है? तो साक्षरता में पहले नंबर पर केरल का नाम आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, प्रसिद्ध लल्लन फकीर संगीत किस रूप से संबंधित है? प्रसिद्ध लल्लन फकीर जो है ना, ये बंगाली बाउल संगीत से संबंधित हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान कहां पर स्थित है? तो लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान जो है ना ग्वालियर मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, उत्तर भारत में कौन सी लू चलती है? तो उत्तर भारत में देखिए उत्तर पश्चिमी भारत के शुष्क भागों में इस समय चलने वाली गर्म एवं शुष्क हवाओं को लू कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, मौलिक कर्तव्य कौन से देश से लिया गया है? तो मौलिक कर्तव्य जो है ना रूस के संविधान से लिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, पूना सार्वजनिक सभा कब हुई थी? तो पूना सार्वजनिक सभा वर्ष 2 अप्रैल 1870 में हुई थी। एक क्वेश्चन देखिए कैबिनेट मिशन से पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उंगली पर पड़ने वाले गेंद को क्या बोला जाता है? तो उंगली, उंगली पर पड़ने वाले गेंद को बोला जाता है ट्रक बॉल। क्या बोला जाता है? Truck ball. Next question, Amar Sonar Bangla किसके द्वारा रचित किया गया था? देखिए आमार सोनार बांग्ला जो है ना रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा रचित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, कल्याण की राजतरंगिणी पुस्तक का संबंध किससे था? तो कल्याण की राजतरंगिणी पुस्तक का संबंध कश्मीर से था। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, वैदिक काल में खानकाह को क्या कहते हैं? तो वैदिक काल में खानकाह को क्या कहते हैं? खानकाह एक फारसी शब्द है जिसका मतलब है आश्रम। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, इनमें से आयरन किसमें नहीं पाया जाता? आंवला, पालक, मटर और दाल में आयरन पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इंदिरा गांधी ने कौन सी समिति बनाई थी जिसमें मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे? तो इंदिरा गांधी के द्वारा स्वर्ण सिंह समिति बनाई जिसमें मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे। तो स्वर्ण सिंह समिति आपका सही आंसर हो जाएगा। अब यहां से देखिए आपके सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन जो है वो स्टार्ट हो जाते हैं। क्वेश्चन पूछा गया था तीनों गोलमेज सम्मेलनों में किसने भाग लिया था? तो तीनों गोलमेज सम्मेलन में Tej Bahadur Sapru, doctor B R Ambedkar ने भाग लिया था। सितारा देवी किससे संबंधित हैं? सितारा देवी जो है ना ये कथक नृत्य से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र और राज्यों के बीच विधायी संबंधी का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो केंद्र और राज्यों के बीच विधायी संबंधी का उल्लेख भारतीय संविधान की अनुच्छेद 245 में किया गया है। तो अनुच्छेद 245 आपका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, शुद्ध अप्रत्यक्ष कर निकालने का बोला गया था। क्वेश्चन क्या था ये तो खैर हमको नहीं मालूम है। शुद्ध अप्रत्यक्ष कर होता क्या है जान लीजिए। शुद्ध अप्रत्यक्ष कर एनआईटी अप्रत्यक्ष करों और सब्सिडी के बीच अंतर को संदर्भित करता है। अप्रत्यक्ष कर किसी देश की सरकार द्वारा वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन और बिक्री पर लगाए जाने वाले कर हैं। उदाहरण के लिए जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर किसी वस्तु या सेवा पर लगाए गए अप्रत्यक्ष कर के परिणाम स्वरूप बाजार में उसकी कीमत बढ़ जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन से अनुच्छेद 36 तक किससे संबंधित है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन से अनुच्छेद 36 तक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों डीपीएसपी से संबंधित हैं। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि सराय क्या होता है। सराय आमतौर पर प्रतिष्ठान या इमारतें होती हैं जहां यात्री ठहरने और आमतौर पर भोजन और पेय की तलाश कर सकते हैं। सराय आमतौर पर देश में या राजमार्ग के किनारे स्थित होते हैं। मोटर चालित परिवहन के आगमन से पहले वे घोड़ों के लिए आवास भी उपलब्ध कराते थे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, अभी पद्मश्री किसको मिला जिनका निधन हो गया है? सही जवाब हो जाएगा प्रभाबेन सुबंग चंद शाह को मिला है, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, हिमालय से गंगा के समांतर कौन सी नदी बहती है? तो हिमालय से गंगा के समांतर जो है ना यमुना नदी बहती है। कौन सी नदी बहती है? यमुना नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, शॉर्ट ऑफ my self पुस्तक किसकी है? और एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, यूरेनियम 235 एस का नाभिकीय रिएक्टर रहता है वो कहां संतुलित रहता है? इसके बारे में जान लेते हैं। एक नाभिकीय रिएक्टर में 235 यू विखंडन से गुजरते हुए 200 MeV ऊर्जा को मुक्त करता है। रिएक्टर की दक्षता 10% होती है और 1000 MW शक्ति उत्पन्न करता है। यदि रिएक्टर को 10 वर्ष के लिए कार्य करना है तो आवश्यक यूरेनियम का कुल द्रव्यमान ज्ञात करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था 2023 क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी किसने की? तो 2023 क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी भारत के द्वारा की गई थी। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था भांगड़ा किस राज्य का नृत्य है? तो भांगड़ा जो है ना ये पंजाब का नृत्य है। एक क्वेश्चन देखिए निजीकरण औद्योगिकरण के बारे में पूछा गया था कि निजीकरण का मतलब होता है किसी क्षेत्र या उद्योग को सार्वजनिक क्षेत्र या सरकारी क्षेत्र से निजी क्षेत्र में स्थानांतरित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था गैल्वनीकरण किस बैक्टीरिया से होता है? देखिए गैल्वनीकरण जो है ना ये क्लोस्ट्रीडियम परफॉर्मिगेस से होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। बाबर से एक क्वेश्चन पूछा गया था तो बाबर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट है उन्हें जान लीजिए, जैसे कि मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? बाबर के द्वारा की गई थी। तो पेपर में पूछा जा सकता है कि मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था या इस मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? बाबर के द्वारा की गई थी। अच्छा, बाबर का असली नाम क्या था? तो बाबर का असली नाम था जहीरुद्दीन मोहम्मद। क्या था? जहोरी, जहीरुद्दीन मोहम्मद। बाबर भारत को जीतना चाहता था और उसने 1519 और 1523 के बीच चार अभियान चलाए। उन्होंने पहली बार पश्चिम से पंजाब के रास्ते भारत में प्रवेश किया। 1526 में उसने पानीपत में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को हराया और दिल्ली और आगरा पर कब्जा कर लिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 170 में क्या प्रावधान था? तो अनुच्छेद 170 में प्रावधान है कि किसी राज्य की विधानसभा में 500 से अधिक और 60 से कम सदस्य नहीं होंगे। जीरो से छह वर्ष आयु के लिए एक प्रश्न पूछा गया था, इसके बारे में जान लीजिए। भारत में बाल लिंगानुपात को जनसंख्या में जीरो से छह वर्ष के आयु वर्ग में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या के रूप में परिभाषित किया गया है। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, अस्पृश्यता किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो ये अस्पृश्यता जो है ना अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, हाल ही में भारत में वर्ल्ड कप कहाँ हुआ था? तो हाल ही में वर्ल्ड कप अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में हुआ था। हरिसेन किसके काल के थे? तो हरिसेन जो है ना गुप्त सम्राट समुद्रगुप्त के काल के थे। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, ईमेल शॉर्टकट की और वर्ड से भी प्रश्न पूछे गए थे सेकंड शिफ्ट में। अब फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन देख लीजिए। फर्स्ट शिफ्ट में पहला क्वेश्चन पूछा गया था, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहां से शुरू हुआ? तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो है ना ये मेरठ से शुरू हुआ था। पंडित रविशंकर किस वाद्य यंत्र से संबंधित? तो पंडित रविशंकर जो है ना सितार वाद्य यंत्र से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, क्रिकेट में पिच की लंबाई कितनी होती है? तो क्रिकेट में पिच की लंबाई होती है बाईस यार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, हर्षवर्धन को पुलकेशिन द्वितीय ने हराया था, वह किस वंश का था? तो वह चालुक्य वंश चालुक्य वंश का था, यह आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, उच्च न्यायालय में केस चल रहा हो तो अगर वह हटा दिया जाए तो आप किस अनुच्छेद के तहत सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे? अनुच्छेद 132 एक, 133 एक या 134 के तहत सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी यूकेरियोटिक कोशिका की विशेषता नहीं है? पादप कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट अनुपस्थिति। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूछा गया क्रिकेट किस संस्था से संबंधित है? तो क्रिकेट जो है ना ये अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया चौथी पंचवर्षीय योजना में क्या शामिल नहीं है? तो चौथी पंचवर्षीय योजना क्या है जान लीजिए इसके बारे में। चौथी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य शिक्षक शिक्षा के मानकों में सुधार लाना। भारत में चौथी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक लागू की गई थी। योजना के शैक्षिक उद्देश्य बहुआयामी थे और इसका उद्देश्य शिक्षा क्षेत्र में विभिन्न चुनौतियों का समाधान करना था। देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया था, the race of my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो the race of my पुस्तक के लेखक हैं मिल्खा सिंह। अगला क्वेश्चन, अनुच्छेद 134 ये किससे संबंधित है? आपराधिक मामलों में अपील पर सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार से।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि छियासवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम किससे संबंधित है? तो देखिए छियासवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार आरटीआई से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 45 किससे संबंधित है? तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 45 सभी के लिए शिक्षा से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं होता है, कोशिकांग नहीं होता, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था भारत में आधुनिक नृत्य के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो भारत में आधुनिक नृत्य के पिता के रूप में उदय शंकर को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झांसी की रानी रेजिमेंट का नेतृत्व किन दो महिलाओं ने किया था? तो देखिए झांसी की रानी रेजिमेंट का नेतृत्व जो है ना जानकी अथिनप्पन और लक्ष्मी स्वामीनाथन के द्वारा किया गया था। और झांसी की रानी रेजिमेंट की स्थापना किसने की थी? सुभाष चंद्र बोस ने की थी, यह भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूछा गया सबसे पुराना पेड़ माना जाता है, तो सबसे पुराना पेड़ जिंको को माना जाता है। एक क्वेश्चन, डैश महल किसने बनवाया था? बलबन तुगलक, इस टाइप का एक क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था बहमनी साम्राज्य के समय दिल्ली का शासक कौन था? तो बहमनी साम्राज्य के समय दिल्ली का शासक था मोहम्मद बिन तुगलक। कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। अगला क्वेश्चन पूछा गया अनुच्छेद 18 में कौन सा अधिकार है? तो 18 सॉरी अनुच्छेद 18 में राज्य को किसी भी उपाधि प्रदान करने से रोकता है। कोशिका द्रव से क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए नर्मदा के ऊपर का क्षेत्र क्या कहलाता है? तो नर्मदा के ऊपर का क्षेत्र नर्मदा घाटी कहलाता है। ज्वालामुखी कितने प्रकार के होते हैं, ये क्वेश्चन था। तो ज्वालामुखी कुल तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? सक्रिय ज्वालामुखी पहला हो गया, सक्रिय ज्वालामुखी, प्रसुप्त या सुप्त ज्वालामुखी, फिर शांत ज्वालामुखी। मैग्मा से क्वेश्चन पूछा गया था जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी और एनडीपी उन्हें पूरी तरह से करने को बोला गया था। एक क्वेश्चन पूछा गया इस टाइप का। एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया राजस्थान का लोक नृत्य जिसमें नकली घोड़ा उपयोग करते हैं उसको कहते हैं कच्छी घोड़ी। ये राजस्थान का लोक नृत्य है, ठीक है, राजस्थान में ये नृत्य किया जाता है, लोक नृत्य राजस्थान का नहीं है फिलहाल। देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया राजस्थान का पुष्कर मेला ये कहां पर लगता है? तो राजस्थान का जो पुष्कर मेला है ना अजमेर जिले के पुष्कर शहर में लगता है। अगला क्वेश्चन, हिंदू पंचांग के अनुसार भारत में रक्षाबंधन कब मनाया जाता है? तो हिंदू पंचांग के अनुसार भारत में रक्षाबंधन पूर्णिमा श्रावण मास को मनाया जाता है। भारत का कौन सा स्टेडियम दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा फुटबॉल स्टेडियम है? तो भारत का सॉल्ट लेक स्टेडियम ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था squash rackets federation of India S R S R F I का मुख्यालय कहां पर है? तो ये चेन्नई में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि माई डेज पुस्तक के लेखक कौन है? तो माई डेज पुस्तक के लेखक हैं आर के नारायण। अगला क्वेश्चन पूछा गया था बौद्ध धर्म के लोग सबसे ज्यादा किस राज्य में? तो बौद्ध धर्म के लोग सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, भारत के संविधान का अनुच्छेद डैश समान नागरिक संहिता को परिभाषित करता है, चौवालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, समता का अधिकार कौन से अनुच्छेद में आता है? तो समता का जो अधिकार है ना, अनुच्छेद चौदह से अठारह के बीच में आता है। उन्नीस सौ सत्रह मिल मजदूर आंदोलन से क्वेश्चन देखिए पूछा गया था। अगला क्वेश्चन पूछा उन्नीस सौ अट्ठाईस के बारडोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो उन्नीस सौ अट्ठाईस के बारडोली सत्याग्रह का नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। लास्ट क्वेश्चन रहेगा आज का हमारा, कॉपी करने का शॉर्टकट की क्या है? कंट्रोल प्लस सी। तो इसमें हम लोगों ने टोटल नब्बे क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। अगर आप लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए तो सबसे पहले आपको हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना होगा। व्हाट्सएप ग्रुप में सभी आपको पीडीएफ मिलेगी। आगे आने वाली आने वाले समय में आपको एसएससी जीडी की भी क्लासें मिलेंगी और सभी क्लासों की जो पीडीएफ है आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ही मिलेंगी, ठीक है। तो जिन लोगों ने अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप से जो लोग बच्चे नहीं जुड़े हैं तो वो बच्चे व्हाट्सएप ग्रुप से जल्दी से जुड़ जाइए और जो भी बच्चे एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं वो भी बच्चे व्हाट्सएप ग्रुप से जरूर जुड़ें। मैं आपको हिंदी की तैयारी कराने वाला हूँ, हिंदी का एक एक टॉपिक मैं क्लियर करवा दूंगा। तो सभी बच्चे, जो भी बच्चे एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि Delhi Police Constable का आज एग्जाम है और कल एग्जाम है, इसके बाद एग्जाम खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो सभी बच्चे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें। नंबर हमारा है इक्यानवे चार सौ छः छिहत्तर छः सौ छब्बीस। फॉर्म फिल किए जा रहे हैं एसएससी जीडी के। अगर आप लोगों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है तो भर दीजिए आप लोग। इक्यानवे चार सौ छः छिहत्तर छः सौ छब्बीस इस नंबर को अपने फ़ोन में सेव कर लीजिए और हमें तुरंत मैसेज करिए, मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करा दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।